जय हिंद साथियों। सेना भर्ती रैली और एग्जाम पर लगी रोक के चलते जिस तरह बीते कल यानी 29 जनवरी को युवाओं ने ट्विटर पर अपनी मांगों को लेकर ट्वीट और रीट्वीट किए, उससे यह तो साफ हो गया है कि अब युवा अपनी मांगों को लेकर संगठित हैं। और देखिए, संगठन में इतनी बड़ी ताकत होती है कि वो किसी को भी झुकने पर मजबूर कर देता है। इस पूरे कैंपेन को लेकर हम सबसे पहले तो उन लोगों का, संस्थाओं का व दूसरे प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले उन सभी युवाओं का धन्यवाद करना चाहेंगे जिन्होंने इस कैंपेन में आर्मी स्टूडेंट का सहयोग किया और उन सभी के सहयोग से ही सेना भर्ती का यह मुद्दा ट्रेंडिंग में पहुंचा। देखिए, जहां तक हमें जानकारी है, सेना भर्ती को लेकर इससे पहले कभी भी इतनी बड़ी संख्या में युवाओं ने डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से अपना विरोध दर्ज नहीं कराया होगा। कल वाकई में आप सभी ने ट्वीट और रिट्वीट जिस तरह से किए, उस तरह देखकर लग रहा था कि मानो युवाओं ने धूम सी मचा दी। सरकार को यह दिखा दिया कि वाकई में युवा कितने परेशान हैं सेना भर्ती को लेकर। जिस तरह बड़ी संख्या में युवाओं ने अपनी मांग उठाई है, उसे सरकार या सेना मुख्यालय में इसको लेकर जरूर हलचल बढ़ी होगी, उनकी नज़रों में यह समस्या जरूर पहुंची है। तो देखिए साथियों, हो सकता है कि जल्द ही इसको लेकर हमें कोई जानकारी देखने को मिले, इसलिए आप सभी युवाओं से कहना चाहेंगे कि हम अभी दो चार दिन इंतजार करते हैं और आप सभी से विशेष तौर पर एक बार फिर से कहना चाहेंगे कि आप किसी के भी कहने में आकर कोई भी ऐसा काम मत करना जिससे कि कानून का उल्लंघन होता हो या आप पर कोई कानूनी कार्रवाई हो जाए, क्योंकि हमारा मकसद कोई हंगामा खड़ा करना नहीं है। हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ सेना भर्ती रैली और एग्ज़ाम कराना है, युवाओं की जो मांगे हैं उन्हें पूरा करवाना है। युवाओं की मांगों को लेकर आगे की क्या प्लानिंग रहेगी, इसको लेकर हम सभी सहयोगी जो भी विचार विमर्श करके प्लान करते हैं उसी के अनुसार आगे की कार्रवाई की जाएगी और सभी युवाओं को इसके बारे में भी समय पर जानकारी दे दी जाएगी। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।